Hello students, BA part first के स्टूडेंट्स को मैं dr manorama त्यागी मनोविज्ञान विषय में आज आपको चैप्टर पढ़ाऊंगी पूर्वाग्रह एवं विभेद को कम करने की विधियां। इससे पहले वीडियो में मैं आपको बता चुकी हूँ पूर्वाग्रहों को, पूर्वाग्रह किसे कहते हैं, पूर्वाग्रह की विशेषताएं क्या होती हैं और पूर्वाग्रह किस प्रकार से विकसित होते हैं। आज इस चैप्टर में मैं आपको बताऊंगी पूर्वाग्रह एवं विभेद को कम करने की कौन-कौन सी विधियां हैं। पूर्वाग्रह एक ऐसी मनोवृत्ति है जिसका सामाजिक कुप्रभाव स्पष्ट रूप से देखने को मिलता है। पूर्वाग्रह के कारण अंतर्व्यक्तिक जातीय दंगे, संघर्ष देखने को मिलते हैं। इसलिए समाज मनोवैज्ञानिकों ने कुछ ऐसी विधियों और तरीकों का वर्णन किया है जिसके द्वारा पूर्वाग्रह और उससे उत्पन्न भेदभाव को आसानी से कम किया जा सकता है। तो इसमें जो प्रमुख विधियां हैं उसमें सबसे पहला है अंतर समूह संपर्क। मतलब समाज में जो विभिन्न प्रकार के समूह हैं, जातीय समूह, धार्मिक समूह, उसके बीच में अगर अंतर को कम कर दिया जाए और उनमें आपस में संपर्क स्थापित हो विभिन्न समूहों में, तो इससे पूर्वाग्रह कम हो सकते हैं। आलपोर्ट ने उन्नीस सौ चौवन में सबसे पहले समाज मनोवैज्ञानिक थे जिन्होंने पूर्वाग्रही व्यक्ति और पूर्वाग्रह के लक्ष्य व्यक्ति के बीच उचित संपर्क द्वारा पूर्वाग्रह को कम करने की विधि पर बल डाला है। जब पूर्वाग्रही व्यक्ति और लक्ष्य व्यक्ति जो पूर्वाग्रह का निशाना बनता है एक दूसरे के निकट संपर्क में आते हैं तो पूर्वाग्रही व्यक्ति को उनके बारे में समझने का अधिक मौका मिलता है। फलस्वरूप लक्ष्य व्यक्ति के बारे में बहुत सारी गलतफहमियां अपने आप दूर हो जाती हैं और व्यक्ति में पूर्वाग्रह कम हो जाते हैं। विभिन्न समाज मनोवैज्ञानिकों ने इस तरह के अंतर्व्यक्तिक संपर्क या अंतर समूह संपर्क को तीन परिस्थितियों में अधिक प्रभावकारी बताया है। पहला है कि पूर्वाग्रह कम करने में अंतर समूह संपर्क उस स्थिति में प्रभावकारी होते हैं जहां दोनों समूहों के सदस्यों को समान स्तर प्राप्त होता है। एक ही स्टेटस के लोगों में जब पारस्परिक संपर्क होता है तो पूर्वाग्रह कम हो जाते हैं। दूसरा जो है वो है पूर्वाग्रह को कम करने के लिए अंतर समूह संपर्क तभी प्रभावकारी होगा जब दोनों समूहों या दोनों व्यक्तियों के बीच सतही संपर्क न होकर वास्तविक घनिष्ठ संपर्क हो। वास्तविक और घनिष्ठ संबंध होने से व्यक्ति नापसंद समूह के सदस्यों को एक व्यक्ति के रूप में अधिक और रूढ़ी विकृतियाँ के रूप में कम देखता है। मतलब उसको वो एक सामान्य व्यक्ति नज़र आता है। फलस्वरूप पूर्वाग्रह में कमी आती है। इस तथ्य का समर्थन बैलेक और मोर्टन ने अपने अध्ययनों में किया है। अंतर समूह संपर्क उस परिस्थिति में पूर्वाग्रह कम करने में अधिक प्रभावकारी होते हैं जब दोनों समूहों की सफलता पारस्परिक क्रियाओं पर निर्भर करता है। दूसरे शब्दों में कह सकते हैं कि जब लक्ष्य ऐसा होता है जिसकी प्राप्ति दोनों समूहों के संयुक्त क्रियाओं पर निर्भर करता है तो ऐसी परिस्थिति में इस ढंग के संपर्क में से पूर्वाग्रहों में कमी आती है। तो ये तीन परिस्थितियाँ हैं जिनके जिसमें पूर्वाग्रह जो है वो कम विकसित हो पाते हैं या उनको दूर किया जा सकता है। पूर्वाग्रहों को कम करने में जो दूसरी जो माध्यम है वो है शिक्षा। कि पूर्वाग्रह को कम करने के लिए समाज मनोवैज्ञानिकों ने उचित शिक्षा देने की भी सिफारिश की है। इन लोगों का कहना है कि शिक्षा औपचारिक और अनौपचारिक दोनों ढंग से पूर्वाग्रहों को कम कर सकती है। अनौपचारिक शिक्षा माता पिता परिवार के अन्य सदस्यों पास पड़ोस द्वारा बच्चों को दी जाती है। इन लोगों को चाहिए कि बच्चों के सामने ऐसी बातें नहीं करें जिससे वे किसी समूह या वर्ग के प्रति पूर्वाग्रहित हो जाएँ। औपचारिक शिक्षा का संबंध स्कूली शिक्षा से है कि स्कूली शिक्षा, कॉलेज, मदरसा आदि में जो शिक्षा दी जाती है, उसमें भी अगर पूर्वाग्रहों को कम करने का प्रयास किया जाए तो इनमें कमी आएगी। इन संस्थानों के जो शिक्षकों को, शिक्षक हैं, उनको चाहिए कि बच्चों को ऐसी शिक्षा नहीं दें जिससे उनमें पूर्वाग्रह विकसित हो। उन्हें ऐसा पाठ्यक्रम, सिलेबस बनाना चाहिए जिनको पढ़ने से बच्चों में अच्छा मानसिक स्वास्थ्य विकसित हो एवं किसी प्रकार की पूर्वाग्रह, ग्रह जो है इनके मस्तिष्क में जल्दी विकसित ना हो। कुछ अध्ययन ये बताते हैं कि शिक्षा का स्तर ऊँचा होने से व्यक्ति में पूर्वाग्रह की मात्रा कम हो जाती है, क्योंकि शिक्षा से व्यक्ति में उदारता बढ़ती है, ज्ञान बढ़ता है। इधर हाल में प्रजातीय पूर्वाग्रह को कम करने के लिए कुछ समाज मनोवैज्ञानिकों ने सांस्कृतिक एसिमिलेटर विधि का प्रयोग किया है। इस विधि में पूर्वाग्रही व्यक्तियों के एक समूह को एक प्रशिक्षक या जो ट्रेनर होता है, दूसरी जाति के लोगों के सामाजिक मानक, उनके जीवन शैली के बारे में बतलाता है, ताकि उस जाति विशेष के व्यवहारों को पूर्वाग्रहित जो व्यक्ति है उसके द्वारा ठीक ढंग से समझा जा सके, उसकी व्याख्या की जा सके और उनके मन में उस प्रजाति से संबंधित किसी प्रकार की दकियानूसी भावना ना हो। तो शिक्षा के द्वारा पूर्वाग्रहों को काफ़ी हद तक दूर किया जा सकता है। अगला है पूर्वाग्रह विरोधी प्रचार, कि पूर्वाग्रह के विरोध में रेडियो, टेलीविज़न, सिनेमा इनके द्वारा जो किया गया प्रचार है उससे भी पूर्वाग्रह कम हो सकते हैं। मेयर्स ने 1988 में अपने अध्ययनों में देखा कि प्रजातीय पूर्वाग्रह को कम करने के ख्याल से बनाई गई जो फिल्में हैं उनको देखने से पूर्वाग्रही व्यक्तियों को ऐसे पूर्वाग्रहों में करीब 60 प्रतिशत तक की कमी होती पाई गई। इसी प्रकार से अगला जो है वो है असंगत भूमिका, कि कुछ समाज मनोवैज्ञानिकों का कहना है कि जब व्यक्ति को ऐसी भूमिका करने के लिए कहा जाता है जो उसकी पूर्वाग्रह से मेलजोल ना खाकर उसके ठीक विपरीत होता है, तो कुछ समय तक ऐसी भूमिका के बाद व्यक्ति की मनोवृत्ति बदल जाती है और उसकी पूर्वाग्रहों में कमी आती है। जैसे उदाहरण के लिए उच्च जाति के ऐसे व्यक्ति जो कि दलितों के प्रति पूर्वाग्रहित हैं, कल्याण मंत्री या मुख्यमंत्री बना दिया जाए तो कुछ ही समय के बाद उस व्यक्ति की मनोवृत्ति दलितों के प्रति बदल जाएगी और उसमें पूर्वाग्रह की मात्रा काफ़ी कम हो जाएगी। तो इसलिए ऐसा होगा क्योंकि कल्याण मंत्री व मुख्यमंत्री होकर उसके लिए भेदभाव करना गैरकानूनी होगा और एक अशोभनीय कार्य भी होगा। अतः दलितों के प्रति समानता व्यक्त करने के लिए वह व्यक्ति अपनी नकारात्मक मनोवृत्ति को बदले, बदल देगा। इस तरह असंगत भूमिका द्वारा व्यक्ति की पूर्वाग्रहों में कमी आती है। मिनार्ड और पालमोर ने भी अपने अध्ययनों में इसी प्रकार के परिणाम पाए। अगला है सामाजिक विधान। सामाजिक कानूनों के द्वारा भी पूर्वाग्रहों को कम किया जा सकता है। जब सरकार पूर्वाग्रह नियंत्रण संबंधी कोई विशेष कानून बनाती है तो इससे सामाजिक वातावरण में कुछ ऐसा परिवर्तन आता है जिससे पूर्वाग्रहों में कमी आ जाती है। जैसे भारत में दलितों से संबंधित अनेक तरह के पूर्वाग्रह मौजूद थे, जिनमें एक प्रमुख पूर्वाग्रह छुआछूत की थी। भारत सरकार ने सामाजिक विधान बनाकर छुआछूत को गैर कानूनी घोषित किया, जिसके परिणाम स्वरूप दलितों से छुआछूत संबंधी पूर्वाग्रह अब करीब करीब समाप्त हो गए हैं। इसी तरह से जातीय पूर्वाग्रह को कम करने के लिए भारत सरकार ने अंतरजातीय विवाह को कानूनी घोषित किया और इस विधान को और अधिक प्रोत्साहन देने के लिए अंतरजातीय विवाह करने वाले व्यक्ति को आर्थिक प्रोत्साहन के अलावा सरकारी नौकरियों में आरक्षण देने की भी बात की। इसी तरह से महिलाओं और विकलांगों के प्रति पूर्वाग्रह को कम करने के लिए भारत सरकार ने अनेक तरह के तरह के सामाजिक कानून बनाए हैं एवं सरकारी नौकरियों में आरक्षण देकर उनका सामाजिक आर्थिक स्तर उच्च करने का प्रयास किया है। विदेशों में भी सरकार प्रजातीय भेदभाव से संबंधित अनेक कानून बनाए हैं, जिसमें निग्रो, यहूदी आदि के प्रति जो गोरे व्यक्तियों में जो पूर्वाग्रह व्याप्त हैं, उनमें काफ़ी कमी आई। मेयर्स ने अमेरिकन जनसंख्या का सर्वे करके यह बताया कि प्रजातीय विभेद को रोकने से संबंधित विधान बनाने के बाद प्रजातीय पूर्वाग्रहों से ग्रसित व्यक्तियों के पूर्वाग्रह में 60 प्रतिशत तक की कमी आई। अगला है अलगाव विरोधी नीति। कि सरकार और समाज सेवी संस्थाओं को ये चाहिए कि समाज में अलगाव विरोधी नीति का अधिक से अधिक उपयोग किए किया जाए ताकि समाज में व्याप्त भिन्न भिन्न तरह के पूर्वाग्रहों में कमी आ सके। हमारे समाज में आज भी अलगाव की नीति काफ़ी प्रचलित है, जिससे कुछ पूर्वाग्रहों का विकास हो रहा है। जैसे आज भी ये देखा जाता है कि दलितों के लिए अलग आवासीय योजना चलाई जा रही है। इससे तो दलित के प्रति पहले से चली आ रही पूर्वाग्रह और भी मजबूत हो जाएंगे। अतः सरकार एवं समाज सेवी संस्थाओं को चाहिए कि इस ढंग की पृथक गृह परियोजना की जगह पर समा सम्मिलित गृह परियोजना चलाई जाए। उसी ढंग से सरकारी नौकरियों में आरक्षण का आधार जाति या वर्ग ना हो तो अच्छा है, क्योंकि ऐसा होने से जातीय पूर्वाग्रह और अधिक बलवान होते हैं और आरक्षण का आधार कोई ऐसी कसौटी हो जिससे सभी जाति के लोगों को बराबर लाभ मिले। इससे अपने आप ही जातीय पूर्वाग्रहों में कमी आएगी। तो ये ऐसा देखा गया है कि अलगाव विरोधी नीति के परिणाम सभी देशों में उम्मीद के अनुसार नहीं पाए गए हैं। अगला जो विधि है वो है व्यक्तित्व परिवर्तन विधियाँ। इसके द्वारा व्यक्तित्व में परिवर्तन लाकर पूर्वाग्रहों को कम करने का प्रयास किया जाता है। जैसे सैमसन और स्मिथ का कहना है कि पूर्वाग्रह को कम करने के लिए एक संतुलित, परिपक्व और खुले विचार का व्यक्ति होना आवश्यक है। समाज मनोवैज्ञानिकों ने व्यक्तित्व में परिवर्तन मनोचिकित्सा की विभिन्न विधियों के द्वारा करने का प्रयास किया। इन विधियों द्वारा जब व्यक्ति के व्यक्तित्व में परिवर्तन आ जाते हैं तो वह अन्य जाति, धर्म, प्रजाति के व्यक्तियों के बारे में इस ढंग से सोचना प्रारंभ कर देता है जिससे उसमें चली आ रही गलतफहमियां अपने आप दूर हो जाती हैं और परिणाम स्वरूप पूर्वाग्रह में अपने आप कमी आ जाती है।
तो सेकर्ड और बैकमैन ने इन विधियों द्वारा पूर्वाग्रहों को कमी में कमी करने में कुछ कठिनाइयों का सामना किया, जैसे कि व्यक्ति के व्यक्तित्व में परिवर्तन लाना अपने आप में एक बहुत ही समय लेने वाला, खर्चीला और कठिन प्रक्रिया है। इसके अलावा व्यक्तित्व में परिवर्तन लाकर पूर्वाग्रह करना तभी संभव है जब जब सामाजिक परिस्थितियाँ जिसमें व्यक्ति रहता है उसमें भी उचित परिवर्तन लाया जा सके। तो इस प्रकार से स्पष्ट है कि पूर्वाग्रह करने, कम करने के लिए समाज मनोवैज्ञानिकों और समाज शास्त्रियों ने अनेक उपाय बताए हैं जिसके द्वारा हम पूर्वाग्रहों को कम कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, आज मैंने इस टॉपिक में आपको बताया कि पूर्वाग्रहों को कम किस प्रकार से किया जा सकता है, उनको किस तरह से हम दूर कर सकते हैं। तो मैं समझती हूँ ये टॉपिक आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ फिर मिलते हैं students. Thank you so much students.